नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सेवन की NCERT भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आया हूं, जिसमें आज हम क्लास सेवन की NCERT भूगोल का लास्ट चैप्टर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अभी आप लोग ये सोच रहे होंगे कि सर ने तो कल बताया था कि पूरे चैप्टर टेन है, लेकिन आज बोल रहे हैं कि नाइन चैप्टर है, तो ऐसा क्यों? तो इस बात को समझिएगा। क्या है कि जब न्यू NCERT आई थी तो इसमें पूरे दस चैप्टर थे भूगोल में क्लास सेवन की, और फिर जब इसका दो हज़ार उन्नीस का संस्करण आया था तो इसमें क्या हुआ था, इन्होंने चैप्टर नाइन को हटा दिया था और नाइन की जगह टेन को ले आए थे। एक्चुअली बात कुछ ऐसी है कि चैप्टर नाइन था शीतोष्ण घास स्थलों में जीवन, और इसके विषय में हमने पहले ही कई सारे चैप्टरों में देख लिया है, जो कि मैंने आपको बताया भी था, ठीक है। जो चैप्टर सिक्स था, सिक्स पहले फाइव था चैप्टर, चैप्टर सिक्स में हमने काफ़ी सारे इनके विषय में जानकारी प्राप्त कर ली थी, ठीक है। तो ये इतना महत्व नहीं रखता है। इसमें अमेरिका के एक पेरी नाम नमक की जगह है, तो उसके बारे में बताया जा रहा है, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है, ठीक है। तो इसको हटा दिया था सरकार ने, और अब क्या है कि अब चैप्टर जो नाइन था उसको हटा करके चैप्टर टेन जिसका नाम था रेगिस्तान में जीवन, इसको चैप्टर नाइन की जगह ले आए थे। तो मुझे ध्यान नहीं रहा था, इसलिए मैंने आपको कल बोल दिया था चैप्टर नाइन तक ही है, ठीक है, और चैप्टर नाइन तक ही पढ़ाया भी जाएगा। इस चैप्टर का नाम है रेगिस्तान में जीवन, और आज हम डिस्कस करेंगे सहारा के रेगिस्तान और जो हमारा लद्दाख का रेगिस्तान है, इन दोनों रेगिस्तानों के संदर्भ में कुछ प्रश्न, ठीक है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए, और आज का ये चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा, और साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करते रहें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है, रेगिस्तान के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है, यह एक शुष्क प्रदेश है, मतलब रेगिस्तान जहां भी होता है वो एक शुष्क प्रदेश होता है। दूसरा कथन दिया जा रहा है, इसकी विशेषताएं अत्यधिक उच्च अथवा निम्न तापमान एवं विरल वनस्पति है। तीसरा कथन दिया जा रहा है, विश्व के रेगिस्तानी क्षेत्रों में कम वर्षा, विरल वनस्पति एवं चरम तापमान होता है। क्या ये तीनों कथन सत्य हैं? आप लोगों से एक अनुरोध है कि प्रत्येक वीडियो को, जो भी हमारे ऐसे क्वेश्चंस वाले वीडियो आते हैं, इनको एक टेस्ट सीरीज समझ करके, एक क्विज समझ करके सॉल्व किया करें, ओके। इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, आपको प्रत्येक क्वेश्चन याद होता चलेगा। जब आप किसी क्वेश्चन को उत्तर, उसका उत्तर पहले से देने का प्रयास करते हैं तो वो आपको याद होता चला जाता है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर मैं आपको देता हूं। इसका आंसर होगा उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं, ठीक है। जो इसकी विशेषताएं बताई जा रही हैं, ये एक शुष्क प्रदेश है और इसकी विशेषता होती है कि यहाँ पर या तो उच्च तापमान होगा, वो भी अत्यधिक, या तो निम्न तापमान होगा, ठीक है। और यहाँ की वनस्पति बहुत ही विरल होती है, इस बात को समझिएगा। अगर आप जाएंगे लद्दाख के रेगिस्तान में जाएंगे तो वहां पर आपको ठंडा रेगिस्तान मिलेगा, ठीक है। कुछ रेगिस्तान ठंडीले होते हैं जहां पर बर्फ ही बर्फ होती है, कुछ ऐसे होते हैं जो कि गर्म रेगिस्तान होते हैं, ठीक है, जहां पर रेत ही रेत होती है। तो रेत वाले रेगिस्तान अत्यधिक गर्म होते हैं, और देखिए दिन में अत्यधिक गर्म होते हैं और रात में अत्यधिक ठंडे, ठीक है। और जो बर्फीले रेगिस्तान होते हैं ये दिन में भी ठंडे होते हैं और रात में भी ठंडे होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कम पेड़ पाए जाते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर पानी की मात्रा बहुत ही कम होती है, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर पेड़ बहुत कम पाए जाते हैं। इसके बाद में आगे दिया जा रहा है कि विश्व के रेगिस्तानी क्षेत्रों में कम वर्षा, विरल वनस्पति एवं चरम चरम तापमान होता है और तापमान के आधार पर रेगिस्तान गर्म या फिर ठंडे हो सकते हैं। बिल्कुल सही बात कही जा रही है, कुछ रेगिस्तान गर्म होते हैं, जहां पर रेत होती है वहां पर तापमान अधिक होता है, और जहां पर तापमान ठंडा ही रहता है वो ठंडा रेगिस्तान होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। दूसरा प्रश्न दिया जा रहा है कि गर्म रेगिस्तान सहारा के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है यह विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। दूसरा कथन दिया जा रहा है यह लगभग आठ दशमलव चौवन लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। और तीसरा कथन दिया जा रहा है सहारा रेगिस्तान चौदह देशों से घिरा है। क्या ये तीनों कथन सत्य हैं? अगर आपको पता है तो आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए आप लोग वीडियो रोक करके आंसर दिया करें, मैं इसका आंसर आपको बताता हूं। इसका आंसर होगा कथन एक और दो सत्य हैं, लेकिन जो कथन तीसरा ये वाला असत्य है, क्योंकि जो सहारा के रेगिस्तान है ये कुल ग्यारह देशों से घिरा है, चौदह देशों से नहीं घिरा है, ठीक है। तो ये विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कहा जाता है और यह इसकी लंबाई अगर देखी जाए तो ये लंबाई चौड़ा सब कुछ मिला करके ये आठ दशमलव चौवन लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में पूरा फैला हुआ है, ठीक है। और आप, क्या आपको पता है कि हमारे भारत देश जो है, भारत का पूरा कितना क्षेत्रफल है? पूरे भारत का क्षेत्रफल है तीन दशमलव दो लाख वर्ग किलोमीटर, अर्थात अगर देखोगे तो दो से ढाई तो आ ही जाएंगे सहारा के रेगिस्तान में, मतलब पूरे भारत, ठीक है। तो जो सहारा का रेगिस्तान है ये पूरे ग्यारह देशों से मिलकर के ग्यारह देशों से घिरा हुआ है। और यह देश जो है ग्यारह पूरे, उनमें से एक है अल्जीरिया, दूसरा है चाड, तीसरा है मिस्र, लीबिया, माली, इसके बाद में मैरितानिया है, मोरक्को है, और इसके बाद में सूडान है और ट्यूनीसिया है और पश्चिम सहारा, ठीक है। इतने देशों से मिलकर के घिरा हुआ है। इन सभी को लिख लीजिएगा, कौन कौन से, कॉपी पेन लेकर के साथ में बैठा करें आप लोग, ठीक है। तो सभी चीजों को लिख करके चलें। भारत का पूरा क्षेत्रफल कितना है? तो भारत का तीन दशमलव दो लाख वर्ग किलोमीटर। सहारा के रेगिस्तान का क्षेत्रफल पूरा कितना है? तो इसका है आठ दशमलव चौवन लाख वर्ग किलोमीटर। इसके बाद में ये जो पूरा सहारा का रेगिस्तान है ये ग्यारह देशों से मिलकर के घिरा हुआ है, ठीक है, जिसमें से आता है अल्जीरिया, चाड, मिस्र, लीबिया, इसके बाद में माली, इसके बाद में मैरितानिया, मोरक्को और इसके बाद में सूडान, ट्यूनिसिया और पश्चिम सहारा, इन सभी देशों से मिलकर के ये घिरा हुआ है। तो इन सभी चीजों को लिख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर तीन और इसमें दिया जा रहा है सहारा रेगिस्तान की जलवायु के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। तीन कथन दिए जा रहे हैं। पहला कथन है सहारा रेगिस्तान की जलवायु अधिक गर्म एवं शुष्क है।
दूसरा कथन है यहाँ की वर्षा ऋतु अल्पकाल के लिए होती है। और तीसरा कथन दिया जा रहा है दिन के समय यहाँ का तापमान 60 डिग्री सेल्सियस से ऊपर पहुंच जाता है। क्या ये तीनों कथन सत्य हैं? अगर सत्य हैं तो बताइएगा, नहीं है तो कारण बताइएगा। चलिए मैं इसका आंसर बताता हूं। इसका आंसर होगा कथन एक और दो सत्य हैं और जो कथन तीसरा दिया जा रहा है ये वाला असत्य है, क्योंकि यहाँ का जो सबसे उच्च तापमान होता है वो 50 डिग्री सेल्सियस से ऊपर जाता है, 60 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बारे में मैं लिख करके लाया हूँ पूरी डिटेल से, ठीक है। तो सहारा का रेगिस्तान जो है, यहाँ की जलवायु बहुत ही गर्म है और शुष्क भी है। कोई भी रेगिस्तान हो, या तो वो गर्म होगा या तो ठंडा होगा, तो सहारा का रेगिस्तान गर्म है, ठीक है। और यहाँ पर जो वर्षा होती है वो भी अल्पकाल के लिए होती है, बहुत ही कम समय के लिए होती है। अब जब कम समय के लिए वर्षा होती तभी तो ये रेगिस्तान बना हुआ है। अगर वर्षा यहाँ पर अत्यधिक हो तो रेगिस्तान ही बने ही ना, फिर तो आमतौर पर ये मैदानी क्षेत्र बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ का जो आकाश होता है वो बादल रहित होता है और निर्मल होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो तो पानी पाया नहीं जाता, जब पानी नहीं पाया जाता है तो यहाँ पर बादल नहीं बन पाता, भाप नहीं बन पाता। जब भाप नहीं बन पाता तो बादल ऊपर नहीं जाता और इस कारण से वहां का जो आसमान होता है वो निर्मल, बादल रहित होता है और निर्मल एकदम साफ दिखाई देता है। और यहाँ पर नमी नमी संचय मतलब नमी जमीन के अंदर जाने की अपेक्षा वाष्पित होकर के जल्दी से आसमान में चली जाती है। मतलब जितना भी पानी बरसता है वो जमीन के अंदर पानी नहीं जाता जाता है, बल्कि बादल बनकर के उड़ जाता है, ठीक है। और दिन में विश्वास करिएगा कि दिन बहुत ही गर्म होते हैं वहां पर, और दिन के समय में वहां का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर पहुंच जाता है, ठीक है। चट्टानें होती उनकी बात नहीं कर रहा हूं, वहां की जो वातावरण होता है वहां का तापमान का बात कर रहा हूं। तो जो वहां के वातावरण होता है, जब वायु, ठीक है, वायु 50 डिग्री सेल्सियस से ऊपर उठ जाती है, ठीक है, लेकिन जो चट्टानें होती हैं वो तो बहुत ज्यादा गर्म हो जाती हैं, ठीक है, जिससे कि वहां की जो रेत होती है और जो गर्म चट्टानें होती हैं नग्न, वो सभी बहुत ही तेजी से गर्म हो जाती हैं और इनके ताप के विकिरण से जो चट्टानें होती हैं और जो वहाँ की रेत होती है, इनके ताप का विकिरण होने से चारों ओर की जो वायु होती है, ठीक है, चारों ओर सब कुछ गर्म हो जाता है और यहाँ की रातें बहुत ठंडी होती हैं। ये विशेषता पाई गई है। जो रेगिस्तान, जो जो क्षेत्र हो, रेगिस्तान हो, कुछ भी हो, जहाँ की दिन जितना ज्यादा गर्म होगा रात उतनी ज्यादा ठंडी होगी, ठीक है। और तापमान गिरकर के हिमांक शून्य डिग्री तक चला जाता है, ठीक है, मतलब 50 डिग्री से ऊपर दिन में और जीरो से लेकर के और नीचे पहुंच जाता है, ठीक है, रात में। तो अगर वहां पर कोई रुकता है तो रात में रजाई उठता है और दिन में फ्रिज ढूंढता है जिसके उसमें बैठ जाए, ठीक है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर चार और इसमें दिया जा रहा है सहारा रेगिस्तान में निम्न में से कौन सा पेड़ पाया जाता है? Option A cactus, option B आम, option C eucalyptus, option D उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से जो ऑप्शन सही होगा वो है, इसका सो आंसर दीजिएगा भाई, ये तो ऑप्शनल है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अर्थात कैक्टस, ठीक है। तो इसका आंसर होगा कैक्टस, क्यों, तो इसको भी समझिएगा।
जो सहारा का रेगिस्तान है, यहाँ की वनस्पति में कैक्टस है, खजूर का पेड़ है और एकेसिया, ये तीन पाए जाते हैं। कौन कौन से? खजूर है, कैक्टस है और एकेसिया है। और यहाँ पर कुछ स्थानीय जो तो यहाँ, यहाँ के कुछ स्थानों पर मरुधान जैसे कि खजूर के पेड़ की खेती की जाती थी, खजूर के पेड़ से घिरे हुए हरित द्वीप पाए जाते हैं। जो खजूर के पेड़ होते हैं उनके आसपास जो तो खजूर के पेड़ की एक खासियत होती है कि ये मजबूत ज़्यादा होता है और मिट्टी को जमीन के अंदर से खींच, जो जल होता है जमीन के अंदर से खींच लाता है नीचे से, ठीक है। तो यही इसलिए यहाँ पर उगता है और इसको पानी की आवश्यकता भी बहुत ही कम होती है। और यहाँ पर जो जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें एक तो ऊंट है, क्योंकि ऊंट काफी समय तक पानी पीकर रह सकता है। दूसरा है लकड़बग्गा, तीसरा है सियार, लोमड़ी, बिच्छू, सांपों की विभिन्न प्रजातियां और छिपकलियां यहाँ की प्रमुख जीव जंतु हैं। ऐसे जीव जंतु हैं जो सभी ऐसे मौसम में जी सकें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। पांचवा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है और इसमें सहारा रेगिस्तान के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। पहला कथन दिया जा रहा है, जब रेगिस्तान की रेत को पवन उड़ा ले जाती है तो वहां गर्त बन जाते हैं। दूसरा कथन दिया जा रहा है, जहां गर्त में भूमिगत जल स्तर पर आ जाता है वहां मरुधान बन जाते हैं। क्या ये दोनों कथन सत्य हैं? चलिए आंसर दीजिएगा, मैं भी आपको इसका आंसर बताता हूं, आप लोग इसे क्विज समझ करके आगे बढ़िएगा, ठीक है। इसका आंसर होगा उपरोक्त तो दोनों कथन सत्य हैं, ठीक है। जब रेगिस्तान की रेत को पवन उड़ा ले जाती है तो वहां पर गर्त बन जाता है और जो गर्त होता है वहां पर जल सतह पर आ जाता है, ठीक है, भूमिगत जल सतह पर आ जाता है और वहां पर ही मरुधान बन जाते हैं। और जहां पर ये मरुधान बनते हैं यह क्षेत्र बहुत ही उपजाऊ होते हैं और यहाँ पर जो वहाँ के लोग होते हैं वो इसी स्थानों पर अपना निवास बनाते हैं और अपने आसपास खजूर के पेड़ हैं और अन्य फसलें किया करते हैं जिससे कि वो वहां पर रह करके जीवित रह सकें, ठीक है, अपना जीवन जी सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप सभी लोगों के सामने है और इसमें दिया जा रहा है जम्मू कश्मीर के पूर्व में स्थित लद्दाख के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। अब यहाँ पर एक बात समझ लीजिएगा कि यहाँ तक आपका था सहारा रेगिस्तान के संदर्भ में प्रश्न। अब यहाँ से आपको मिल रहे हैं अपने जम्मू कश्मीर में स्थित एक लद्दाख है, ठीक है, लद्दाख जो कि ठंडा रेगिस्तान है, इसके संदर्भ में कुछ पॉइंट दिए जा रहे हैं और यहाँ से हम लद्दाख के विषय में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कुछ लोग बोल रहे थे कि आप टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ाते हैं, तो जी हाँ, मैं टॉपिक वाइज ही सभी क्वेश्चंस को लेकर के आता हूँ क्योंकि मैं टॉपिक वाइज ही बनाता हूँ, ठीक है। तो इसमें पहला ऑप्शन दिया जा रहा है लद्दाख के पूर्व में काराकोरम पर्वत श्रेणी एवं पश्चिम में जास्कर पर्वत है, क्या ये सही है? ऑप्शन बी लद्दाख के उत्तर में नागा पर्वत एवं दक्षिण में पीर, पीर पंजाल पर्वत है। ऑप्शन सी लद्दाख के उत्तर में नागा पर्वत एवं दक्षिण में काराकोरम पर्वत श्रेणी।
ऑप्शन डी लद्दाख के उत्तर में काराकोरम पर्वत श्रेणी एवं दक्षिण में जास्कर पर्वत। क्या इन तीन चारों में से कोई भी कथन सत्य है? अगर आपको पता है तो दीजिएगा आंसर कमेंट बॉक्स में। मुझे पता है कि आप लोगों को इसका आंसर जल्दी से पता नहीं होगा, क्योंकि जिन लोगों ने Ncert को पढ़ा है वो लोग तो अच्छे से दे देंगे, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है। केवल ऑप्शन डी वाला ये वाला कथन सत्य है, बाकी ये तीन कथन असत्य हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के पूर्व में बृहद हिमालय में स्थित लद्दाख है और लद्दाख एक बहुत ही ठंडा रेगिस्तान है और इसमें इसके उत्तर में काराकोरम पर्वत श्रेणी है और दक्षिण में जास्कर पर्वत श्रेणी है, ठीक है। जो लद्दाख है यहाँ के उत्तर में काराकोरम और काराकोरम पर्वत श्रेणी और दक्षिण में जास्कर पर्वत श्रेणी, ठीक है। तो इन पर्वत श्रेणियों को याद कर लीजिएगा भाइयों, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर सेवन और इसमें दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदियां लद्दाख क्षेत्र से होकर बहती हैं। Option A Sindhu, option B Damodar, option C Barakar, option D उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से जो ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन ए अर्थात सिंधु, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो लद्दाख से होकर के कई नदियां बहती हैं, कोई एक नहीं कई नदियां बहती हैं, जिनमें सिंधु और श्योक ये दो नदियां बहुत ही प्रमुख हैं, ठीक है। ये दो प्रमुख नदियां हैं और जो ये श्योक नदी है ये सिंधु नदी की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सहायक नदी है, ठीक है। और ये नदियां गहरी घाटियां एवं महाखड्ड अर्थात गार्ज का निर्माण करती हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो लद्दाख में हानियां हैं, हिमानियां हैं, जैसे कि देखिए लद्दाख में हिमानियां भी हैं, ठीक है, अनेक हिमानियां जैसे कि गैंगरी हिमानी, ठीक है। तो ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। आठवां प्रश्न दिया जा रहा है कि लद्दाख क्षेत्र के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। तीन कथन दिए जा रहे हैं। पहला कथन है लद्दाख क्षेत्र में उच्च शुष्कता के कारण वनस्पति विरल है। और इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है यहाँ जानवरों के चरने के लिए कहीं कहीं पर घास एवं छोटी झाड़ियां हैं। और तीसरा कथन दिया जा रहा है क्रिकेट का सबसे अच्छा बल्ला सरपत विलो की लकड़ी से बनाया जाता है। क्या ये तीनों कथन सत्य हैं? अगर आप लोग क्रिकेट खेलते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि क्रिकेट का बल्ला सबसे अच्छा किससे बनाया जाता है, किसकी लकड़ी से बनाया जाता है। तो चलिए इसका आंसर मैं बताता हूं आपको। इसका आंसर होगा उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं, ठीक है। लद्दाख में एक बहुत ही शुष्क रेगिस्तान है, ठीक है। लद्दाख क्षेत्र एक शुष्कता, उच्च शुष्कता के कारण यहाँ की वनस्पति विरल है और यहाँ पर जो जानवर होते हैं उनके चरने के लिए घास या फिर छोटी झाड़ियां ही उनको मिलती हैं, क्योंकि यहाँ पर जो तो वर्षा कम होती है, बहुत ही कम, ठीक है, और लगभग होती नहीं ऐसे समझिएगा, ठीक है। और लद्दाख में वनस्पति बहुत ही कम पाई जाती है। और यहाँ की जो घाटियाँ हैं, घाटियों में जो तो बिलों के और पॉलवर पॉपुलर, ठीक है, बिलो जिसको सरपत कहा जाता है, सरपत एवं पॉपुलर के उपवन देखे जाते हैं, देखे जा सकते हैं। और क्रिकेट का सबसे अच्छा बल्ला बिलो के पेड़ से ही बनाया जाता है, जिसको आप लोग सरपत भी कह सकते हैं, सरपत या फिर बिलो की लकड़ी से बनाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को।
क्वेश्चन नंबर नाइन आप सभी लोगों के सामने है और इसमें दिया जा रहा है कि लद्दाख के लोगों के संदर्भ में दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। दो कथन दिए जा रहे हैं। पहला कथन है लद्दाख में अधिकांश लोग हिंदू या तो हिंदू या तो जैन हैं, क्या ये कथन सत्य है? इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है लद्दाख क्षेत्र में बौद्ध मठ अपने परंपरागत गोम्पा के साथ स्थित हैं, क्या ये दोनों कथन सत्य हैं? चलिए मैं बताता हूं। इसके ऑप्शन में जो पहला कथन दिया जा रहा है ये वाला असत्य है, लेकिन जो दूसरा कथन है ये वाला सत्य है, ठीक है। तो इसको समझिएगा, लद्दाख में अधिकतर लोग कौन से रहते हैं, ठीक है, तो लद्दाख में अधिकतर लोग मुस्लिम रहते हैं और बौद्ध रहते हैं, ठीक है। लद्दाख में मुस्लिम और बौद्ध ये लोग रहते हैं और वहां के लद्दाख क्षेत्र में अनेक बौद्ध मठ अपने परंपरागत गोम्पा के साथ में स्थित हैं, ठीक है। कुछ प्रसिद्ध मठ हैं जिसमें से पहला है हेमिस, दूसरा है थिमसे थिकसे, ठीक है, और तीसरा है लामायुरु, ठीक है, लामायुरु आदि। और गोम्पा जो होता है, गोम्पा तिब्बती शैली में बना एक प्रकार का बौद्ध मठ होता है और बौद्ध मठ के भवन या फिर भवनों को कहते हैं, ठीक है। जो बौद्ध मठ होते हैं वहाँ के जो भवन होते हैं या फिर जो भवन के जैसे बने हुए होते हैं भवनों को कहते हैं, ठीक है। और भिक्षुओं की सुरक्षा के लिए मजबूत दीवारें और द्वारों से घिरे हुए भवन साधारण पूजा पूजा धार्मिक शिक्षा एवं भिक्षुओं के निवास स्थान होते हैं, ठीक है। तो ये है पूरा इसका खेल। तो हमारे आज के इस चैप्टर में जो कि Class 7 की NCERT Geography का चैप्टर था, ये लास्ट चैप्टर था और इसमें हमको पूरे इतने ही प्रश्न मिले थे, इतना ही इंपॉर्टेंट था, जो भी इंपॉर्टेंट था वो मैं आपके लिए लेकर के आया था। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियोस को शेयर अवश्य कर दिया करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को देखें, पीछे बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं, आप लोग नहीं देखते हैं तो जरूर देखिएगा। हम बहुत ही अच्छे से प्रत्येक टॉपिक को डिटेल में बताते हैं। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आता है तो फिर से कमेंट कीजिएगा, मैं आपको और डिटेल में बताने का प्रयास करूंगा। अब जिन लोगों को Ncert के नोट्स लेने हैं वो लोग हमको इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करके Ncert के नोट्स ले सकते हैं। और जो तो इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो जो लोग पेमेंट नहीं कर सकते हैं, सभी नोट्स के वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। ये नोट्स की ही है, नोट्स के माध्यम से हम आपको पढ़ाते हैं, पूरे चैप्टर का सार है, ठीक है। तो आप इनको देखिएगा जो लोग पेमेंट नहीं कर सकते हैं, और मैं तो कहूंगा जो पेमेंट कर सकते हैं वो लोग भी इनको ही देखें, क्योंकि इसको देखने में फायदा है आप लोगों को, हर चीज अच्छे से समझ में आ जाती है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। आज ही Class 7 की NCERT Science का चैप्टर वन का वीडियो आएगा शाम को सात बजे। जिन लोगों को देखना है वो लोग देखें, मैं तो कहूंगा सभी लोग देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसमें हमको काफी सारे पॉइंट मिलते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।